हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी? मैं शुभम पुरोहित, आपका Geography एजुकेटर, स्वागत करता हूं आपके favourite YouTube channel Magnet Brains पर। Magnet Brains जो कि फेमस है पूरे इंडिया में क्वालिटी कंटेंट सिस्टमेटिकली प्रोवाइड करने के लिए, जहां पर आपको किंडरगार्टन से लेकर class 12 तक की सभी कक्षाएं मिलती हैं इंग्लिश मीडियम में, और छठवीं से लेकर बारहवीं तक हम आपको प्रोवाइड करते हैं हिंदी माध्यम में सभी कक्षाएं। साथ ही साथ अगर आप ई नोट्स और ई बुक्स लेना चाहते हैं तो लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। हिंदी माध्यम में हम जिन बोर्ड्स को कवर करते हैं वो बोर्ड्स हैं delhi board, bihar board, UP board, MP board और rajasthan board. इन सभी बोर्ड्स में आप हमारी कक्षाएं अवेल कर सकते हैं। स्टूडेंट्स, हम लोग कक्षा बारहवीं की बुक जिसका नाम है भारत लोग और अर्थव्यवस्था, इस बुक का चैप्टर नंबर सात पढ़ रहे हैं। चैप्टर का नाम क्या है? चैप्टर का नाम है परिवहन तथा संचार। इस चैप्टर को हम लोगों ने बहुत अच्छे से कंप्लीट कर लिया है और इस चैप्टर के ही कंप्लीट होने के बाद हम लोगों ने एनसीईआरटी सॉल्यूशंस भी डिस्कस कर लिए थे। कुल मिलाकर आपकी एनसीईआरटी की जो बुक है उसमें जो क्वेश्चंस दिए गए थे उनके मॉडल आंसर्स हम लोगों ने देख लिए थे। आज की इस वीडियो में हम लोग इस चैप्टर से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण Multiple Choice Questions देखने वाले हैं। कुछ वैकल्पिक प्रश्नों का संग्रह मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूं। लाने की ज़रूरत क्यों पड़ी? दरअसल एनसीईआरटी की जो बुक आपकी होती है उसमें आप लोगों ने गौर किया होगा कि जो mcqs क्वेश्चंस होते हैं, वैकल्पिक प्रश्न होते हैं, उनकी संख्या बड़ी सीमित होती है। चार, मैक्सिमम पांच वैकल्पिक प्रश्न जो हैं वो आपकी एनसीईआरटी की बुक में दिए होते हैं। लेकिन सिर्फ क्या चार या पांच वैकल्पिक प्रश्न सॉल्व कर लेने भर से आपकी तैयारी बेहतर हो सकती है क्या? नहीं। इसीलिए हम आपकी तैयारी सुनिश्चित करने के लिए हर चैप्टर से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण Multiple Choice Questions की का जो संग्रह है वो लेकर आते हैं और इसी कड़ी में हम लोग इस चैप्टर का डिस्कशन करेंगे और इस चैप्टर से संबंधित जो भी हिडन क्वेश्चंस हमें लगता है जो बेहद महत्वपूर्ण है, आपके एग्जाम में आने की संभावनाएं जिनकी सबसे ज़्यादा है, उन प्रश्नों का संग्रह हम लोग यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को वीडियो पसंद आएगी। वीडियो अगर अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक करना है, अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करना है और कोई डाउट होता है तो बिना हिचके कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना है। चलिए सबसे पहले हम पहला क्वेश्चन देख लेते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा भारत का सबसे लंबा राष्ट्रीय महामार्ग है? भारत के सबसे लंबे राष्ट्रीय महामार्ग से संबंधित प्रश्न यहाँ पर पूछा गया है। हमें नंबर बताना है वो कौन सा है, N H eight, N H forty four, N H six या इनमें से कोई नहीं। एन एच मतलब होता है नेशनल हाईवे।
ठीक है, एन एच एट सबसे लंबा है, एन एच फोर्टी फोर सबसे लंबा है या फिर एन एच सिक्स सबसे लंबा है। तो मैं आप लोगों को बता दूं कि सबसे लंबा जो नेशनल हाईवे, क्या आप लोगों को याद आ रहा है? देखिए हर प्रश्न जो है उनका आंसर देखने के पर्पज से आप लोगों को वीडियो नहीं देखनी है। जो भी प्रश्न यहाँ पर स्क्रीन पर आता है, प्रश्न को आप पॉज करें, वीडियो को पॉज करें, सोचें कि क्या इसका उत्तर आप लोगों को पता है। अगर नहीं पता है मतलब आपकी तैयारी में कहीं ना कहीं कमी है। ठीक है, तो एनएच का मतलब होता है नेशनल हाईवे, हमें सबसे लंबा बताना था, तो सबसे लंबा नेशनल हाईवे है एन एच फोर्टी फोर। ठीक है, N H forty, forty four Bharat का सबसे लंबा राष्ट्रीय महामार्ग है। पुराना नाम इसका क्या है? पुराना नाम है एन एच सेवन। ठीक है, एन एच सेवन जो है इसका पुराना नाम था, लेकिन नया नाम एन एच फोर्टी फोर है। आप लोग मुझे कमेंट करके कमेंट बॉक्स में बताइए कि एन एच फोर्टी फोर किन दो महत्वपूर्ण शहरों को जोड़ता है। चलिए मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए, बहुत महत्वपूर्ण है, याद रखिएगा। मैंने आप लोगों को ये याद करवाया है कि भाई एन एच याद रखने हैं कम से कम शुरुआत के तीन, साथ ही साथ हमें एन डब्ल्यू यानी नेशनल वाटरवेज भी याद रखने हैं कम से कम शुरुआत के तीन। ठीक है, तो नेशनल हाईवेज और नेशनल वाटरवेज दोनों आप लोगों को पता होने चाहिए। चलिए दूसरे प्रश्न का उत्तर दीजिए, इसका सही आंसर है ऑप्शन बी एन एच फोर्टी फोर। दूसरा प्रश्न आप लोगों से पूछा जा रहा है कि भारत का विशालतम कंटेनर पत्तन है, भारत का विशालतम कंटेनर पत्तन कौन सा है आप लोगों को बताना है। कांडला, हल्दिया, जवाहरलाल नेहरू पोर्ट या फिर मुंबई। अच्छा, ये जवाहरलाल नेहरू आप लोगों को ऐसा मत सोचिएगा कि ये कोई नाम, यहाँ पर तीन तो जगह है और एक ये नाम दे दिया, नहीं भाई, एक जवाहरलाल नेहरू पोर्ट जिसका पुराना नाम क्या है, न्हावा शेवा पत्तन भी है, तो ये अपने आप में एक पोर्ट है। ठीक है, नाम नहीं है यहाँ पर, आप लोगों को बताना है सबसे विशालतम कंटेनर पत्तन। विशालतम कंटेनर का पत्तन का मतलब होता है कि जहां पर आप लोगों ने देखा होगा बड़े बड़े कंटेनर्स के माध्यम से जो जहाज में माल लदकर आता है वो इनमें से किस बंदरगाह या पत्तन में आता है, हमें बताना है। इसका सही आंसर है option C Jawaharlal Nehru port. ठीक है, अच्छा इसका एक और नाम आप लोगों को मैं बता दूं, न्हावा। ठीक है, न्हावा शेवा। ठीक है, न्हावा शेवा पोर्ट जो है ये भी आप लोगों से पूछा जा सकता है कि किसका नाम है या न्हावा शेवा पोर्ट का नया नाम क्या है, तो भाई जवाहरलाल नेहरू पोर्ट है और ये भारत का विशालतम कंटेनर पत्तन है, याद रखिएगा। ठीक है, उम्मीद करता हूं आप लोगों को ये स्लाइड बहुत अच्छे से क्लियर हो गई होगी। अच्छा, कांडला पत्तन का भी एक नया नाम है जो किसी व्यक्ति के नाम पर रखा हुआ है, आप चाहें तो एडिशनल जानकारी के तौर पर याद रख सकते हैं। बताइए कोई के, अच्छा चलिए मैं ऑप्शन आप लोगों को बता देता हूं या हिंट दे देता हूं, सॉरी, कि बीजेपी के एक बहुत महान लीडर हैं, उनके नाम पर कांडला बंदरगाह का नाम जो है वो रखा गया है। आप लोग गूगल जरूर करिएगा। ठीक है, चलिए इसका सही आंसर है ऑप्शन सी। प्रश्न नंबर तीन हम लोग डिस्कस कर लेते हैं कि कोलकाता पत्तन किस नदी पर अवस्थित है। बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। कोलकाता पत्तन किस नदी पर अवस्थित है? महानदी, हुगली नदी, सोन नदी या फिर नर्मदा नदी? तो हम लोगों ने यह पढ़ा हुआ है कि कोलकाता पत्तन हुगली नदी पर अवस्थित है। ठीक है, इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी हुगली नदी। चलिए प्रश्न नंबर चार हम लोग देख लेते हैं। राष्ट्रीय महामार्ग दो है, कौन दो महत्वपूर्ण शहरों को राष्ट्रीय महामार्ग दो जोड़ता है? दिल्ली अमृतसर, दिल्ली कोलकाता, पटना या पूर्णिया, पटना से दरभंगा। तो सही आंसर हम लोगों को बताना है किन दो महत्वपूर्ण शहरों को राष्ट्रीय महामार्ग संख्या दो जोड़ता है। तो सही आंसर इसका होगा ऑप्शन बी, दिल्ली से कोलकाता को जोड़ने का काम करता है राष्ट्रीय महामार्ग नंबर दो, नेशनल हाईवे नंबर दो दिल्ली से कोलकाता को जोड़ने का काम करता है। मैंने आप लोगों से कहा है कम से कम शुरुआत के तीन नेशनल हाईवे पता होने चाहिए, मैप वर्क के लिए भी बहुत महत्वपूर्ण है। अच्छा, एक चीज और मैं आप लोगों को बता दूं, ये जो यहाँ पर हम वैकल्पिक प्रश्न पढ़ रहे हैं ना, सबसे अच्छी बात यह है कि यहाँ पर जो ऑब्जेक्टिव प्रश्न हम पढ़ रहे हैं, ये इसी तरीके के ऑब्जेक्टिव प्रश्न आप लोगों को एक चैप्टर और जिसका नाम है अंतर्राष्ट्रीय व्यापार, उस चैप्टर में भी आप लोगों को इसी तरीके के ऑब्जेक्टिव प्रश्न पढ़ने पढ़ने को मिलेंगे। तो एक चैप्टर के साथ आपके दो चैप्टर की तैयारी हो रही है, इसलिए बहुत महत्वपूर्ण है, याद रखिएगा। ठीक है, चलिए हम लोग पांचवा प्रश्न देख लेते हैं कि दक्षिण रेल मंडल का मुख्यालय है। दक्षिण रेल मंडल, मैंने आप लोगों को बार बार कहा है कि आप जिस भी शहर में रहते हैं उस शहर में कुछ कौन से रेल मंडल का मुख्यालय पड़ता है वो याद रखना है। आप किस जोन में आते हैं ये याद आप लोगों को रखना है। जनरली उत्तर, दक्षिण, पूरब, पश्चिम तो सभी को याद रहता है, महानगर ही है लगभग। ठीक है, तो दक्षिण रेल मंडल का मुख्यालय आप खुद बता सकते हैं, चेन्नई, हुबली, कोलकाता, हाजीपुर। आप मुझे बताइए हुबली या कोलकाता हो सकता है क्या? नहीं भाई, ये दक्षिण में कहाँ पड़ते हैं? सही आंसर इसका होगा ऑप्शन ए चेन्नई। चेन्नई जो है वो दक्षिण रेल मंडल का मुख्यालय है। सही आंसर है ऑप्शन ए चेन्नई। इस तरीके से हम लोगों ने पांच वैकल्पिक प्रश्न पढ़ लिए हैं। उम्मीद करता हूं आप लोगों को वीडियो में मजा आ रहा होगा। अच्छी लग रही है ना वीडियो? अगर वीडियो अच्छी लग रही है तो चलिए फटाफट वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करना है और कोई डाउट होता है तो बिना हिचके कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ लेना है। चलिए प्रश्न नंबर छह हम लोग देख लेते हैं कि भारत में प्रमुख पत्तनों की संख्या कितनी है। यहाँ पर प्रमुख पत्तन पूछे जा रहे हैं, प्रमुख पत्तन, ठीक है, ऐसे नहीं कि भाई कुछ भी जो है सहायक पत्तन जो है वो तो संख्या तो 200-300 चली जाती है, लेकिन हम प्रमुख पत्तन देख रहे हैं, मेजर पोर्ट्स हम लोग देख रहे हैं कि कितने हैं, पाँच, तेरह, सत्ताईस या एक सौ छियासी। तो सही आंसर इसका होगा ऑप्शन बी तेरह। भारत में तेरह महत्वपूर्ण पत्तन है। कई बार बारह भी ऑप्शन आता है, याद रखिएगा। सिचुएशन के हिसाब से, ऑप्शंस के हिसाब से आप लोगों को प्रश्नों को डील करना होता है कई बार। सही आंसर इसका होगा ऑप्शन बी तेरह। ठीक है, चलिए सातवें नंबर का प्रश्न देख लेते हैं, बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न, सुपर आईएमपी, इसको डबल स्टार मार्क कर लीजिएगा, पूछा ही जाएगा, ठीक है। भारत में वायु परिवहन की शुरुआत कब हुई थी? 2001 में, 1911 में, 1921 में या फिर 1931 में? भाई बहुत ही ज्यादा मिलते जुलते यहाँ पर विकल्प आप लोगों को दिए गए हैं, तो सही आंसर इसका होगा ऑप्शन बी 1911। इलाहाबाद से नैनी के बीच पहली फ्लाइट उड़ी थी, डाक लेकर पार्सल लेकर गई थी। पहली वायु परिवहन की शुरुआत अगर हम लोग देखें ईयर के हिसाब से तो वो था 1911 का सन। बहुत महत्वपूर्ण भारत के वायु परिवहन के इतिहास के दृष्टिकोण से अगर हम लोग देखें तो। चलिए आठवें नंबर का प्रश्न देख लेते हैं, किस वर्ष भारतीय रेल की शुरुआत हुई थी? भारतीय रेल की शुरुआत किस वर्ष हुई थी? सत्रह सौ तिरपन, अठारह सौ इक्यावन, अठारह सौ तिरपन या फिर अठारह सौ सत्तावन। तो भारतीय रेल की शुरुआत हुई थी अठारह सौ तिरपन में। कहां से कहां के बीच पहली रेलगाड़ी चली थी भाई? मुंबई से ठाणे के बीच जो थी पहली रेलगाड़ी चली थी, 34 किलोमीटर लंबी जो है ये रेल लाइन थी। तो अठारह सौ तिरपन का सन याद रखना है, मुंबई से ठाणे के बीच ये रेलवे ट्रैक जो है वो बिछाया गया था, 34 किलोमीटर का लंबा, अठारह सौ तिरपन, बहुत महत्वपूर्ण साल। नवे नंबर का प्रश्न आप लोगों से पूछा जा रहा है कि भारत में सबसे पहले रेलगाड़ी किन स्टेशनों के बीच चली थी? अगेन जो मैंने पिछले प्रश्न में आप लोगों को बता दिया वही यहाँ पर पूछ लिया गया। मुंबई से पुणे, मुंबई से अहमदाबाद, मुंबई से ठाणे या फिर हावड़ा से खड़गपुर। तो सही आंसर इसका होगा ऑप्शन सी, मुंबई से ठाणे के बीच पहली रेलगाड़ी चली गई थी। तो उम्मीद करता हूं प्रश्न संख्या 9 आप लोगों को बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा। दसवें नंबर का प्रश्न देख लेते हैं, भारतीय रेल जाल की कुल लंबाई कितनी है? फैक्चुअल डिटेल है, बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न तो नहीं है, लेकिन आप लोगों को कई बार अंदाजा लगाना होता है, तो ऐसे अंकों में नहीं दिया जाता। कई बार प्रश्न ऐसे दिया जाता है कि भाई पैंसठ हजार ऐसा लिख दिया जाएगा, एग्जैक्ट तो नहीं लिखा होगा। एग्जैक्ट इसलिए नहीं लिखा होता है क्योंकि आप लोगों को ये भी पता है कि भाई रेलवे ट्रैक तो दिन प्रतिदिन किसी न किसी जगह पर रेलवे ट्रैक आज भी बिछ रहे होंगे, मतलब कोई निश्चित डेटा नहीं हो सकता। हाँ, अगर यहाँ पर कोई ईयर लिख दिया जाए कि भाई 2016 के हिसाब से बताओ कितना था, तो बात अलग है, अदरवाइज रेलवे ट्रैक तो हर दिन बिछाए जा रहे हैं। तो अगर हम अनुमान लगाएं कि भारतीय रेल जाल की लंबाई कितनी हो सकती है, तिरसठ हज़ार दो सौ इक्कीस, तिरसठ हज़ार पाँच सौ चौवन, अड़सठ हज़ार या फिर चौंसठ हज़ार, तो सही आंसर इसका होगा ऑप्शन सी, अड़सठ हज़ार पाँच सौ चौरासी किलोमीटर लंबे रेलवे ट्रैक भारत में मौजूद हैं। तो इस तरीके से हम लोगों ने 10 प्रश्न बहुत अच्छे से डिस्कस कर लिए हैं। किसी प्रश्न में कोई डाउट होता है तो आप लोगों को कमेंट करके प्रश्न संख्या लिख देनी है, मैं डेफिनेटली आपके उन डाउट्स को एड्रेस जरूर करूंगा, ठीक है। चलिए 11वें नंबर का प्रश्न हम लोग देख लेते हैं। पिन कोड 6 से प्रारंभ हो तो पत्र कहाँ भेजा जाएगा? भाई कुछ ही प्रश्न जो होते हैं वो कुछ भी रेंडमली प्रश्न कई बार एग्जाम में एग्जामिनर पूछ लेता है ये भांपने के लिए कि एवरेज अगर कोई बच्चा है उससे कौन एडवांस जो है स्टडी कर रहा है। तो पिन कोड 6 से प्रारंभ अगर कोई पत्र हो रहा है या पिन कोड 6 से प्रारंभ हो रहा है कोई न, जो है न, संख्या, तो वो कहाँ पत्र जाएगा आप लोगों को बताना है। कर्नाटक, केरल, आंध्र प्रदेश या फिर महाराष्ट्र। तो सही आंसर इसका होगा ऑप्शन बी केरल। केरल में ये वाला पत्र जाएगा अगर पिन कोड किससे प्रारंभ हो रहा है, 6 से प्रारंभ हो रहा है। तो, तो 11 प्रश्न हम लोगों ने देख लिए हैं। 12वें नंबर का प्रश्न आप लोगों से पूछा जा रहा है, नागपुर योजना किस परिवहन से संबंधित है? Again super IMP double star इसको भी मार्क कर लीजिए। एग्जैक्ट यही जो प्रश्न है या नागपुर योजना का मेंशन आप लोगों को बुक में दिया गया है, चैप्टर में, इस चैप्टर में दिया गया है। तो नागपुर योजना जल से संबंधित है, सड़क से संबंधित है, पाइपलाइन से संबंधित है या फिर वायु से संबंधित है। तो मैंने आप लोगों को बताया था जब भारत में सड़क परिवहन की शुरुआत हो रही थी तो आज़ादी के बाद भारत में अगर हम लोग देखें, आज़ादी के समय भारत की सड़कें अच्छी थी क्या? बहुत अच्छी थी? नहीं, बहुत अच्छी नहीं थी, इवन बहुत बेकार थी। जो महत्वपूर्ण शहर थे वही वहीं पर कुछ महत्वपूर्ण अच्छी सड़कें थी, अदरवाइज सड़कों की स्थिति सुधारने के लिए ही नागपुर योजना प्रस्तावित की गई थी। अब आप मुझे कमेंट करके कमेंट बॉक्स में ये बताइए कि ये जो योजना थी हम लोगों ने पढ़ा था, ये योजना सफल रही या फिर ये फेल हो गई थी। ठीक है, सही आंसर इसका ऑप्शन बी सड़क से संबंधित है नागपुर योजना। तेरहवें नंबर का प्रश्न हम लोग देख लेते हैं, मध्य पूर्व रेलवे का मुख्यालय कहाँ है? मध्य पूर्व रेलवे का मुख्यालय आप लोगों को बताना है, कोलकाता, इलाहाबाद, गुवाहाटी या फिर हाजीपुर। तो सही आंसर इसका होगा ऑप्शन डी, हाजीपुर जो है वो उसमें मध्य पूर्व रेलवे का मुख्यालय है। तो भैया कम से कम जितने जिस शहर में आप रह रहे हैं वो किस जोन के अंतर्गत आता है, उसका मुख्यालय क्या है, आप लोगों को याद रखना है और बहुत महत्वपूर्ण है। एक बार पूरा चार्ट आप लोग देखेंगे ना तो उत्तर पश्चिम पूरब दक्षिण तो आप लोगों को याद ही हो जाएगा, ठीक है। और फिर जिस जोन में आप पढ़ रहे हैं उसका मुख्यालय याद रख लीजिएगा। ऐसे कम से कम सात आठ अगर आप याद रख लेंगे तो पूरे नहीं भी याद होते हैं तो ऑप्शंस एलिमिनेट करने में बहुत आसानी आप लोगों को हो जाएगी। तो तेरह प्रश्न हम लोगों ने देख लिए हैं। चौदहवें नंबर का प्रश्न हम लोग देख लेते हैं, पारादीप बंदरगाह किस राज्य में? बहुत महत्वपूर्ण, तमिलनाडु, ओडिशा, केरल या गुजरात, किस राज्य में पारादीप बंदरगाह है? पारादीप बहुत महत्वपूर्ण भारत के पूर्वी तट पर स्थित बंदरगाह जो कि भारत के ही उड़ीसा राज्य में पड़ता है। सुपर आईएमपी फैक्ट है, ठीक है। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी ओडिशा। पंद्रहवें नंबर का प्रश्न देख लेते हैं कि राष्ट्रीय जलमार्ग संख्या एक, बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न भाई, बहुत महत्वपूर्ण, ठीक है। जिन पे मैं स्टार लगा रहा हूं ना, याद रखिए डेफिनेटली एक आध प्रश्न आप लोगों को बोर्ड परीक्षा में देखने को मिलेगा इस चैप्टर से संबंधित, ठीक है।
तो राष्ट्रीय जलमार्ग संख्या एक किस नदी पर तथा किन दो स्थानों के बीच पड़ता है? ठीक है, ब्रह्मपुत्र नदी पर सादिया से धुबरी को जोड़ता है, गंगा नदी पर हल्दिया को इलाहाबाद से जोड़ता है, पश्चिमी तटीय नहर कोट्टापुरम से कोल्लम को जोड़ने वाली, या इनमें से कोई नहीं। तो सही आंसर की अगर हम लोग बात करें तो सही आंसर होगा ऑप्शन बी, गंगा नदी पर इलाहाबाद से हल्दिया के बीच। गंगा नदी पर इलाहाबाद से हल्दिया के बीच। अब इलाहाबाद को क्या बोलते हैं? प्रयागराज बोलते हैं। तो गंगा नदी पर ही हल्दिया से इलाहाबाद के बीच जो है राष्ट्रीय जलमार्ग यानी नेशनल वाटरवे संख्या एक जो है वो स्थित है। बहुत महत्वपूर्ण है, याद रखना है। ठीक है, पंद्रह प्रश्न हम लोगों ने देख लिए। मजा आ रहा है ना वीडियो में? वीडियो क्लियर है, सारे प्रश्न समझ में आ रहे हैं? तो चलिए फटाफट वीडियो को लाइक कर दीजिए। तुरंत वीडियो को लाइक करना है आप लोगों को। अगर किसी प्रश्न में डाउट होता है तो प्रश्न मेंशन करके पूछ लेना है कि सर ये प्रश्न समझ में नहीं आया या ये ऑप्शन जो है इसका आंसर ये क्यों है, ठीक है, या क्वेश्चन का आंसर ये क्यों है। वीडियो अगर अच्छी लग रही है तो वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी ज़रूर से ज़रूर शेयर करना है। चलिए सोलहवें नंबर का प्रश्न देख लेते हैं कि निम्नलिखित में से किस वर्ष में पहला रेडियो कार्यक्रम प्रसारित हुआ था। तो भारत में पहला रेडियो कार्यक्रम कब प्रसारित हुआ था बताना है। 1911 में, 1923 में, 1927 में या फिर 1936 में। तो सही आंसर इसका होगा ऑप्शन बी 1923 में भारत का पहला रेडियो कार्यक्रम प्रसारित किया गया था। बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो भारत में रेडियो की शुरुआत, भारत में वायु परिवहन की शुरुआत, भारत में रेल परिवहन की शुरुआत और भारत में अगर हम लोग इसी तरीके से देखें इंटरनेट की शुरुआत, ये कुछ महत्वपूर्ण ईयर हैं जो आप लोग को पता होने चाहिए। ठीक है, सही आंसर इसका होगा ऑप्शन बी 1923। चलिए प्रश्न संख्या 17 हम लोग देख लेते हैं। भारत के चार महानगरों को जोड़ने वाली सड़क है। अगर हम भारत के चारों महानगरों को जोड़ते हैं तो एक सड़क है, उस सड़क का नाम क्या है? सीमांत मार्ग, ट्रांस मेट्रो सड़क, एक्सप्रेस वे या फिर स्वर्णिम चतुर्भुज मार्ग। अगर आप कॉमन सेंस भी लगाएंगे ना तो भी इसका आंसर आप लोग सही गेस कर पाएंगे। सही आंसर होगा स्वर्णिम चतुर्भुज योजना। भारत के जो चार महत्वपूर्ण शहर हैं, दिल्ली, मुंबई, चेन्नई और कोलकाता, उनको जोड़ने वाला ये स्वर्णिम चतुर्भुज प्रोजेक्ट या गोल्डन क्वाड्रिलेटरल प्रोजेक्ट इसको कहते हैं। सही आंसर होगा ऑप्शन डी स्वर्णिम चतुर्भुज मार्ग। अठारहवें नंबर का प्रश्न देख लेते हैं कि भार के विचार से किस पदार्थ का परिवहन सबसे अधिक होता है। अगर हम लोग ये देखें वजन, वजन के हिसाब से कोयला, खाद्यान्न, लौह अयस्क या इस्पात, किसका परिवहन सबसे ज्यादा होता है आप लोगों को बताना है। तो सही आंसर होगा ऑप्शन ए कोयला। आप लोगों ने देखा होगा रेलगाड़ी में अधिकतर जो है कोयले आ, कोयले का जो परिवहन है या मालगाड़ी आप लोगों को नजर आएगी कोयले वाली। ठीक है, भार के हिसाब से कैटेगराइज जब हम करेंगे तो कोयले का जो नंबर है वो फर्स्ट नंबर होगा। सही आंसर होगा ऑप्शन ए कोयला।
उन्नीसवें नंबर का प्रश्न चलो देख लेते हैं कि किस नगर में रेलगाड़ी जमीन के अंदर सुरंग में चलती है। रेलगाड़ी जो है ज़मीन के अंदर सुरंग में कहाँ पर चलती है, किस नगर में चलती है? हैदराबाद, मुंबई, कोलकाता और चेन्नई। अगेन अगर आप लोगों ने कुछ भी बॉलीवुड मूवीज़ देखी होंगी ना तो उसमें इस प्रश्न का उत्तर आप लोगों को नजर आ जाएगा, कोलकाता। कोलकाता की जो मेट्रो है वो मेट्रो या रेलगाड़ी जो है वो ज़मीन के अंदर यानी अंडरग्राउंड चलती है। हाँ, लेकिन आज के समय में जहाँ जहाँ मेट्रो बन रही है, बहुत से शहर ऐसे हैं जैसे दिल्ली में भी बहुत जगह अंडरग्राउंड मेट्रो है। तो दिल्ली की अगर हम लोग बात करें तो दिल्ली अगर ऑप्शन होता तो हम लगा देते, ठीक है। सही आंसर है ऑप्शन सी कोलकाता। <clears throat> बीसवें नंबर का प्रश्न हम लोग देख लेते हैं कि निम्नलिखित राज्यों में से किस राज्य में सड़कों का घनत्व अधिक है। बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न। डेंसिटी अगर हम लोग देखें सड़कों की कहां पर ज्यादा है, आंध्र प्रदेश, मध्य प्रदेश, केरल और उत्तर प्रदेश। देखिए डेंसिटी का मतलब ये नहीं होता कि लंबाई ज़्यादा, डेंसिटी का मतलब आप लोग देखेंगे सड़कों की स्थिति जो है अच्छी होना या जहाँ पर डेंस घनी सड़कें होना, पास पास सड़कें होना, तो वो कौन सा शहर है जहाँ पर सड़कों का घनत्व सबसे ज़्यादा है? आंध्र प्रदेश, मध्य प्रदेश, केरल या और उत्तर प्रदेश। तो सही आंसर होगा केरल। केरल में सड़कों का घनत्व बहुत अच्छा है, डेंसिटी बहुत अच्छी है, बहुत बेकार सड़कें आप लोगों को देखने को नहीं मिलेंगी। तो सही आंसर होगा ऑप्शन सी केरल। चलिए 21 नंबर का प्रश्न हम लोग देख लेते हैं। भारतीय सड़कों के वर्गीकरण में राष्ट्रीय राजमार्ग, राज्य महामार्ग, जिला स्तर की सड़कों के अतिरिक्त चौथा वर्ग है। अगर हम भारतीय सड़कों सड़कों का वर्गीकरण करते हैं तो हमें ये बताना है कि कौन सा जो वर्गीकरण है वो इन तरीके का वर्गीकरण जो है वो उसको सही ठहराता है। राष्ट्रीय राजमार्ग, राज्य महामार्ग, जिला स्तर की सड़कों के अतिरिक्त चौथा कौन सा वर्गीकरण है हमें बताना है। तो चौथा है ग्रामीण सड़कें। भाई हम लोगों को नेशनल हाईवेज पता है, हम लोगों को स्टेट हाईवेज भी पता है, हम लोगों को जिला स्तर डिस्ट्रिक्ट रोड्स भी पता है। अब बची कौन सी, गांव की रोड्स ही तो बची हैं। तो सही आंसर होगा ऑप्शन सी ग्रामीण सड़कें। तो उम्मीद करता हूं आप लोगों को ये स्लाइड बहुत अच्छे से क्लियर हो गई होगी और ये प्रश्न भी आप लोगों को क्लियर हो गया होगा, ऑप्शन सी ग्रामीण सड़कें। बाईसवें नंबर का प्रश्न देख लेते हैं कि राष्ट्रीय राजमार्गों के निर्माण का उत्तरदायित्व किस पर है। राष्ट्रीय राजमार्ग की बात हो रही है, याद रखिएगा किसका उत्तरदायित्व है इनके निर्माण का, राज्य और केंद्रीय सरकार पर, केंद्रीय सरकार पर, राज्य पथ प्राधिकरण पर या संबंधित राज्य सरकार पर। तो मैंने आप लोगों को बताया था कि राष्ट्रीय राजमार्ग का निर्माण केंद्र सरकार करती है, केंद्र सरकार प्रबंधन करती है। स्टेट हाईवेज का निर्माण स्टेट गवर्नमेंट करेगी यानी राज्य सरकार करेगी, लेकिन राष्ट्रीय राजमार्ग है इसलिए सही आंसर इसका होगा केंद्रीय सरकार के द्वारा इनका मैनेजमेंट या प्रबंध किया जाता है, निर्माण किया जाता है। तो सही आंसर है ऑप्शन बी केंद्रीय सरकार द्वारा या केंद्रीय सरकार पर।
तेईसवें नंबर का प्रश्न है कि किस नदी में नाव नहीं चल सकती। देखिए आप लोगों से ये प्रश्न इसलिए पूछा गया है क्योंकि हम लोगों ने जल परिवहन बहुत अच्छे से पढ़ा हुआ है, साथ ही साथ हम लोगों ने नेशनल वाटरवेज भी पढ़े हैं। तो अब उस दिशा में आप लोग बताइए कि ब्रह्मपुत्र, नर्मदा, गोदावरी और चिनाब, इनमें से किस नदी में नाव नहीं चल सकती। तो सही आंसर आप गैस करेंगे ना तो नर्मदा। अच्छा, नर्मदा नदी के बारे में इसलिए ये फैक्ट जो है वो बोला गया है। अब देखिए यहाँ पर एग्जैक्ट लिटरल मीनिंग आप मत लगाइएगा कि भाई नर्मदा नदी में नाव तो चल रही है। दरअसल इस प्रश्न को पूछने का मतलब ये है कि हमने नेशनल वाटरवेज पढ़े और अगर हम नेशनल वाटरवेज बनाते हैं तो हमें ऐसी नदियों का जिक्र करना पड़ता है जिन नदियों में पानी जो है वो ज़्यादा है। ठीक है, अगर कम पानी वाली नदियों में हम नेशनल वाटरवे या जहाज़ चलाएंगे तो वो पानी अगर सूख गया तो वो जहाज़ चल ही नहीं पाएगा कभी। तो अधिकतर अगर हम लोग देखें इन चारों नदियों में से नर्मदा नदी में कंपैरेटिवली कम पानी है। कम पानी होने की वजह से जो ग्रीष्म ऋतु है उसमें नाव नहीं चल सकती, यानी परिवहन नहीं हो सकता, इसीलिए यहाँ पर सही आंसर नर्मदा होगा। अब ये मत बोलिएगा सर हमारे गांव में तो नर्मदा नदी बहती है, नाव चलती है, भाई इसका मतलब ये नहीं है। प्रश्न पूछने का मतलब नेशनल वाटरवेज से है, इसलिए मैंने पहले ही क्लियर कर दिया। सही आंसर होगा ऑप्शन बी नर्मदा नदी। चलिए चौबीसवें नंबर का प्रश्न हम लोग देख लेते हैं कि निम्नलिखित राज्यों में किसमें जवाहरलाल नेहरू समुद्री पत्तन अवस्थित है। जवाहरलाल नेहरू पोर्ट कहां पर अवस्थित है? केरल, कर्नाटक, महाराष्ट्र या गुजरात। तो भाई मुंबई जो पोर्ट है ना उसके दबाव को कम करने के लिए जवाहरलाल नेहरू पोर्ट मुंबई के पास ही महाराष्ट्र में स्थापित किया गया था। तो सही आंसर होगा इसका ऑप्शन सी महाराष्ट्र। तो उम्मीद करता हूं आप लोगों को ये प्रश्न बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा। चलिए 25वें नंबर का प्रश्न हम लोग देख लेते हैं। तो निम्नलिखित में से कौन सूचना प्रौद्योगिकी केंद्र है या सूचना प्रौद्योगिकी केंद्र के रूप में, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के रूप में किस नगर को जाना जाता है? सेंटर कौन है बताना है आप लोगों को, चंडीगढ़, कोलकाता, बेंगलुरु या फिर दिल्ली। तो बहुत अच्छे से आप लोगों को इसका, इस प्रश्न का उत्तर पता है कि बेंगलुरु। बेंगलुरु को हम लोग बोलते हैं आईटी कैपिटल बोलते हैं हमारे इंडिया की, ठीक है। तो बेंगलुरु इसका जो होगा वो सही आंसर होगा, ऑप्शन सी इसका सही उत्तर होगा। तो उम्मीद करता हूं आप लोगों को ये सभी 25 प्रश्न बहुत अच्छे से समझ में आए होंगे, किसी भी तरीके का कोई डाउट आपके मन में नहीं होगा। वीडियो अगर अच्छी लगी है तो चलिए फटाफट वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करना है और कोई डाउट होता है तो बिना हिचके कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना है। इसी तरीके से सीबीएसई बोर्ड के साथ delhi board, bihar board, UP board, mp board और rajasthan board में Magnet Brains आप लोगों को क्लासेस प्रोवाइड करता है। साथ ही साथ वैदिक मैथ्स क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश की क्लासेस भी Magnet Brains चैनल द्वारा चलाई जा रही हैं। www.magnetbrains.com ये हमारी ऑफिशियल वेबसाइट है, जिसका इंटरफेस आप मेरे पीछे यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पर सारे कोर्सेज अपडेटेड फॉर्म में सिंक्रोनाइज वे में आप लोगों को नज़र आ जाएंगे। किसी भी तरीके का कोई डाउट आपके मन में नहीं होगा और कोई दिक्कत भी नहीं होगी। डे टू डे अपडेट्स के लिए आप हमारे सोशल मीडिया चैनल्स के साथ जुड़ सकते हैं। जिन सोशल मीडिया चैनल्स पर हम उपलब्ध हैं वो हैं यूट्यूब, फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर और व्हाट्सएप चैनल। आपको करना क्या है, इन सभी चैनल्स को सब्सक्राइब कर लेना है। आज की इस वीडियो को ढेर सारा प्यार देना है, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना है और कोई डाउट होता है तो बिना हिचके कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ लेना है। ई नोट्स और ई बुक्स के लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you so much.